Hello all, my name is Krish Naik and welcome to my YouTube channel. So guys, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं complete road map to become a computer vision developer. अब ये बहुत ही मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियोस था गाइस, अगेन वेरी सॉरी कि थोड़ा सा डिले हो गया क्योंकि मुझे मटेरियल्स बनाना पड़ता है इस सब चीज़ों के लिए। और इसके रिलेटेड जो भी वीडियोस है मैंने ऑलरेडी krish naik YouTube channel में डाल चुका हूँ सारे के सारे कंप्यूटर विजन के रिलेटेड। आपको क्या-क्या चीज़ पढ़ना है उसका पूरा Roadmap हम लोग देखेंगे यहाँ पे। बट उससे पहले दो क्विक अनाउंसमेंट मुझे करना है गाइस iNeuron के रिलेटेड। तो पहला अनाउंसमेंट आपको ये पता रहेगा कि हम लोग ने एक न्यूरो लैब लॉन्च किया है iNeuron में। इसका मतलब कि आपको कोई भी अब हाई एंड कॉन्फ़िगरेशन सिस्टम नहीं खरीदना पड़ेगा, ठीक है। आप प्रॉबेबली माई कोर्सेज में जा सकते हैं और ये कंप्लीटली फॉर फ्री है, फॉर एवरी वन है। और अगर आप न्यूरो लैब में जाते हैं ना तो आप अब वेब ब्राउजर में ही सारा कोडिंग कर पाइएगा, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगा कि आपका रैम कम है आपके लोकल में या आपके पास जीपीयू नहीं है। हम लोग सारा चीज़ ये जुपिटर लैब और वीएस कोड में इंटीग्रेट करने वाले हैं with all the libraries installed. तो आप लोगों को कोई भी टेंशन नहीं लेना है इंस्टॉलेशन के रिलेटेड, कॉन्फ़िगरेशन के रिलेटेड। तो आप लोग यहाँ पे जाके कंप्लीटली इसको यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे फाइल अपलोड कर सकते हैं, प्रोजेक्ट बना सकते हैं, रन कर सकते हैं और उसको आगे डिप्लॉयमेंट तक भी लेकर जाने के लिए हम लोग बहुत सारे चीज़ ला रहे हैं सर्विसेज। और ये कमिंग सून, थोड़े 10-15 दिनों में ये सारे सर्विसेज आपको आ जाएगा। तो ये रहा पहला अनाउंसमेंट। और दूसरा अनाउंसमेंट ये है कि हम लोग अभी iNeuron में एक ऑफर रन कर रहा है जो टीचर्स डे का, और ये ऑफर सिर्फ 2 दिन तक रहेगा। और ये ऑफर ये है कि अगर आप कोई भी कोर्सेज हमारे तरफ से लेते हैं नाइन्थ और टेंथ के अंदर, ठीक है, ये टेंथ September के अंदर जो टीचर्स डे का ऑफर चल रहा है, लेट्स से कि मेरे को full stack data science boot camp 2.0 job guaranteed चाहिए और मैं यहाँ पे अगर एनरोल नाउ करता हूँ तो यहाँ देखिए अगर आप कूपन अप्लाई कर देते हैं Krish30, आपको मिलता है 30% ऑफ। और ये प्रोग्राम जो है जैसे full stack data science boot camp 2.0, ये लाइफ टाइम के लिए है, ठीक है। तो इसका मतलब आप लाइव क्लास अटेंड कर पाइएगा और अभी का जो ऑफर चल रहा है वो है 30% off guys. Please make sure आप ये अपॉर्चुनिटी यूटिलाइज करिए। आपको coupon code यूज करना है Krish30, बस इतना ही, ठीक है। तो यस, this was it. ये था दो क्विक अनाउंसमेंट। ये चांस मत मिस करिएगा। पहली बात तो न्यूरो लैब्स को यूज़ करिए और आपको महंगा सिस्टम खरीदने की ज़रूरत नहीं है। और कोई भी कोर्सेज अभी फिल वक्त iNeuron में जितने भी कोर्सेज हैं आपको बस Krish30 use करना है और उसके हिसाब से आप उसको खरीद सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा दो बिग अनाउंसमेंट्स। अभी चलिए वापस चलते हैं complete road map to become a computer vision developer.
अब देखिए गाइस, कभी भी मैं कंप्यूटर विजन डीप लर्निंग का बात करूँ ना और कंप्यूटर विजन के साथ मैं अगर रिलेट करूँ तो हमेशा एक चीज़ याद रखना है कि मेरा इनपुट डेटा जो है वो इमेजेस और वीडियो फ्रेम्स में ही होता है, ठीक है। और उसके रिलेटेड अगर मुझे कोई भी प्रॉब्लम है यूज केसेस सॉल्व करना है, जैसे हो सकता है इमेज क्लासिफिकेशन, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन, ठीक है, ये सारे यूज केसेस मुझे काउंट करना है कि कितने कार्स ये स्पेसिफिक ट्रैफिक लाइट से पार हो रहा है, ठीक है, विद इन अ मिनट, ठीक है, वो फ्रीक्वेंसी देखना है, तो मैं कैसे करूंगा, एक ऑब्जेक्ट डिटेक्शन वाला एल्गोरिथम यूज करूंगा जहां पे वो कार्स को काउंट करेगा, ठीक है। ऐसे बहुत सारे यूज केसेस जहां पे आपका जो इनपुट डेटा सेट है वो एक इमेजेस और वीडियो फ्रेम्स के फॉर्मेट में है, तो आपको स्पेसिफिकली कंप्यूटर विजन का रोड मैप फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम लोग देखेंगे सब बेसिक से कैसा आपका रोड मैप होना चाहिए। तो पहली चीज एज यूजुअल आपको पढ़ना चाहिए पाइथन और स्टैटिस्टिक्स। पाइथन एक बेसिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है गाइस, जो डीप लर्निंग मशीन लर्निंग में ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि पाइथन में एक बहुत सारे अमेजिंग पैकेजेस है जो आ, आप आगे देखेंगे, जो हम लोग बहुत सारे पैकेजेस या लाइब्रेरीज यूज़ करते हैं, जैसे हो गया टेंसर फ्लो, पाईटॉर्च, है ना, केरास। तो ये सारा चीज़ पाइथन के रिलेटेड इतने बढ़िया बढ़िया पैकेजेस है, आप आराम से उसको एग्जीक्यूट कर पाएगा, आराम से मॉडल्स बना पाइएगा। अब स्टैटिस्टिक्स क्यों ज़रूरत है? स्टैटिस्टिक्स ज़रूरत होता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंग के लिए जिसको हम लोग बोलते हैं इमेज प्रोसेसिंग, ठीक है। कोई भी प्रोसेसिंग टेक्निक जो भी इमेजेस के ऊपर लगने वाला है, कुछ तो कुछ मैथमेटिकल फॉर्मूला यूज होकर ही लगेगा, इसलिए मैं स्टैटिस्टिक्स यहाँ पर जोड़ रहा हूँ। तो पहली चीज़ है आपको पाइथन और स्टैटिस्टिक्स आना चाहिए। अब सेकेंड चीज़ है जो हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से और आपका बहुत ही बेस स्ट्रांग होना चाहिए। अगर आपका ये पार्ट बहुत ही स्ट्रांग है, आप कोई भी इंटरव्यू क्लियर कर पाइएगा, क्योंकि ये सब स्पेसिफिक बेस जिसको हम लोग बोलते हैं introduction to neural network, loss function optimizers जैसे gradient descent, S G D, Adagrad, R M S prop, Adam optimizers, ये सारे एल्गोरिथम्स में यूज होता है। ए एन एन में भी यूज होता है, सी एन एन में भी यूज होता है, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन में भी यूज होता है, आर एन एन में भी यूज होता है। तो हर जगह ये यूज होता है। और आगे आप अगर देखेंगे ट्रांसफॉर्मर एंड बर्ट, वहां भी ये सारे चीज यूज होते हैं। इसके अलावा एक्टिवेशन फंक्शंस भी यूज होता है। तो अगर आपका ये बेस स्ट्रांग है, आपको बाकी चीजें पढ़ने बहुत ईजी हो जाएगा। तो आपका सेकेंड स्टेप ये रहेगा कि आपको ये अच्छी तरीके से पढ़ना है। Coming to the third step, जिसको हम लोग बोलते हैं आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क। अब आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क एक बेसिक न्यूरल नेटवर्क है जहां पे आप कोई भी डेटा सेट ले सकते हैं और क्लासिफिकेशन और रिग्रेशन प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको ये सारे टेक्निक्स यूज करके, Python, introduction to neural network, loss function optimize, ये सारा चीज यूज करके एटलीस्ट थोड़े प्रोजेक्ट्स बनाने हैं आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क में और डिप्लॉयमेंट करना है। तो इससे क्या होगा, आपका जो है बेस बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा and now you are actually ready to go towards the computer vision. अब कंप्यूटर विजन में फर्स्ट स्टेप जो सबसे इंपॉर्टेंट है गाइस, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट, वो है इमेज प्रोसेसिंग।
इमेज प्रोसेसिंग के थ्रू आपको इमेजेस के बारे में पता चलेगा, आप कैसे उसमें प्री प्रोसेसिंग टेक्निक्स लगा सकते हैं, आप कैसे उसमें फिल्टर लगा सकते हैं। लेट्स से कि मेरे पास एक इमेज है, मेरे को देखना है कि वो इमेज में कितने सारे राउंड ऑब्जेक्ट्स हैं, तो एक प्रॉपर फिल्टर लगा के मैं उसका आउटपुट निकाल सकता हूं। और इमेज प्रोसेसिंग सबसे इंपॉर्टेंट है गाइस। अगर आप आगे जो है ऑब्जेक्ट डिटेक्शन भी नहीं करना चाहते ना, अगर आप प्रॉपर इमेज प्रोसेसिंग कर सकते हैं तो आपका use cases almost 50 to 60% solve है, ठीक है। और इमेज प्रोसेसिंग सिर्फ सिर्फ प्रोसेसिंग के लिए नहीं है गाइस, आपका डेटा सेट क्रिएट करने के लिए भी यूज होता है, ठीक है। इमेजेस में लेट्स से कि आपके पास बहुत सारे वीडियो फ्रेम्स, आप वीडियो फ्रेम्स में इमेज फ्रेम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, वो सारा चीज इमेज प्रोसेसिंग में आता है। और यहाँ पे पाइथन एक्सटेंसिवली यूज होगा और एक और लाइब्रेरी जो यूज होगा मैं अभी बताता हूँ आपको। तो अगर आप इमेज प्रोसेसिंग थोड़ा एक्सपर्टी हासिल कर लेते हैं तो आपका जो नेक्स्ट स्टेप है वो है कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क। अभी कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क क्या होता है? सीएनएन जिसको हम लोग बोलते हैं। और यहाँ पे आपका जो डेटा सेट होता है usually most of the time images के फॉर्मेट में होता है। आप कोई भी इमेज क्लासिफिकेशन टास्क आराम से परफॉर्म कर पाइएगा with the help of CNN, that is convolution neural network, ठीक है। तो ये कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क, इसका crux, theory knowledge, practical knowledge समझना बहुत ही जरूरी है, कैसे इसको इंप्लीमेंट करते हैं वो सारा चीज समझना जरूरी है। और ये सारा चीज मैंने कवर कर चुका हूं मेरे कृष्णा चैनल में। उसके बाद आते हैं स्टेट ऑफ आर्ट एल्गोरिथम्स में। देखिए गाइस, यहाँ पे इमेज क्लासिफिकेशन तो हम लोग यूज करते हैं कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क, बट सबसे बड़ा कॉन्फ्यूजन ये रहता है कि हम लोगों को कितना कॉन्वोल्यूशन लेयर यूज करना है, कितना मैक्स पुलिंग लेयर यूज करना है, तो क्या फिल्टर साइज होना चाहिए। तो ये सारे एक्सपेरिमेंटेशन के लिए ना ऑलरेडी इमेज नेट क्लासिफिकेशन में ना ट्रांसफर लर्निंग का टेक्निक्स बहुत सारा चीज यूज किया है। ये सारे state of the art algorithm है, जैसे हो गया V G G sixteen, AlexNet, V G G nineteen, ResNet, ऐसे टाइप के बहुत सारे एल्गोरिथम्स हैं। और वो एल्गोरिथम का अगर आप आर्किटेक्चर भी देखते हैं ना, उससे आपको बहुत सारा नॉलेज प्रोसेस मिल जाएगा और उसके थ्रू आप बहुत ही बढ़िया बढ़िया इमेज क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। क्योंकि यहाँ पे जो डेटा सेट यूज होता है, राइट, और सेम आर्किटेक्चर आप यूज कर सकते हैं, उसको बोरो कर सकते हैं, वेट सेम बोरो कर सकते हैं और ट्रेन कर सकते हैं। ये सारा ना इमेज नेट क्लासिफिकेशन थाउजेंड डिफरेंट इमेजेस में, थाउजेंड डिफरेंट इमेज कैटेगरीज में ये बेसिकली ट्रेन किया हुआ है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट ऑब्जेक्ट डिटेक्शन में। ऑब्जेक्ट डिटेक्शन आपको आना चाहिए, ये बहुत ही high end to end application बनाने में यूज होगा। Industrial use cases mostly object detection में काम करती है। ऑब्जेक्ट डिटेक्शन में क्या क्या है, R C N N, masked R C N N, S H D, YOLO, और योलो के बहुत सारे वर्जन आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आप ईजिली कोई भी ऑब्जेक्ट डिटेक्ट कर सकते हैं। और मैं इसके रिलेटेड भी प्रोजेक्ट डाल चुका हूँ, पूरा end to end, starting from the setup till the deployment. और उसके बाद आपको ऑब्वियसली डिप्लॉयमेंट तो करना ही है, क्योंकि at the end of the day आपको इंडस्ट्री में काम करना पड़ता है। Unless and until you don't finish a product, वो कहीं भी यूज नहीं हो सकता है। अब ये सब पढ़ने के लिए आपको लाइब्रेरीज की मदद चाहिए होगी। लाइब्रेरीज है ओपन सीवी, टेंसरफ्लो, पाईटॉर्च और आपका केरास, ठीक है। तो ओपन सीवी सबसे इंपॉर्टेंट है इमेज प्री प्रोसेसिंग के लिए। कोई भी आपको वीडियो फ्रेम्स बेसिकली पढ़ना है, रीड करना है और उसको कन्वर्ट करना है इमेजेस फ्रेम में, कोई भी फिल्टर लगाना है तो आप बेसिकली ओपन सीवी यूज़ करेंगे। उसके अलावा टेंसरफ्लो, पाईटॉर्च और केरास तो डेफिनेटली यूज़ करेंगे क्योंकि हम लोग डीप लर्निंग के टॉपिक्स डेफिनेटली पढ़ रहे हैं। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो। आने वाले वीडियो में मैं कंप्लीट Roadmap बताऊंगा how to become a D, deep learning developer, और जहां पे फोकस हम लोग करेंगे सिर्फ डीप लर्निंग के टॉपिक्स में क्या-क्या Roadmap होना चाहिए वो सारा चीज़ डिस्कशन करूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया please make sure that you subscribe the channel, press the bell notification icon. I will see you in the next video. Have a great day. Thank you one all, bye bye.